हरियाली तीज, जिसे कि श्रावणी तीज भी कहा जाता है, उत्तर भारत में श्रावण मास के शुक्ल पक्ष की तृतीय तिथि को मनाई जाती है। ये त्यौहार मुख्यतः महिलाओं द्वारा मनाया जाता है, जो अपने पति की लंबी आयु और परिवार की समृद्धि के लिए व्रत रखती हैं। इस पावन दिन पर कुछ विशेष उपाय करने से धन, वैभव और समृद्धि प्राप्त होती है। आइए जानते हैं उन बारह उपायों के बारे में जिनको आप उपयोग में लाने से अपनी ज़िंदगी में बहुत सारे चेंजेस ला सकते हैं। तो बिना समय व्यतीत किए आइए जानते हैं उसके बारे में। तो सबसे पहला है उपाय श्री यंत्र की स्थापना और पूजा करना। श्री यंत्र को धन और समृद्धि का प्रतीक माना जाता है। ये यंत्र माँ लक्ष्मी जी का आह्वान करने का एक प्रभावी माध्यम है। हरियाली तीज के दिन श्री यंत्र की स्थापना और पूजा विशेष फलदायी होती है। आपको सबसे पहले क्या करना है, श्री यंत्र को घर के पूजा स्थानीय तिजोरी के पास स्थापित करना है। लेकिन सबसे पहले साफ सफाई का ध्यान रखें, जहां पर भी आपको स्थापित करना है उसको साफ करें और गंगा जल छिड़कें वहाँ। श्री यंत्र को शुद्ध जल और गंगा जल से स्नान कराएं। श्री यंत्र को एक स्वच्छ लाल कपड़े पर रखें और चारों ओर कुमकुम, चावल और फूलों का मंडल बनाएं। इसके पश्चात दीपक जलाएं और धूप दिखाएं। श्री यंत्र के सामने बैठ करके 108 बार आपको एक मंत्र बोलना है, जो कि है ओम श्री ह्रीं श्रीं महालक्ष्मी नमः। इस मंत्र का आपको 108 बार जाप करना है। श्री यंत्र का मिठाई, फल या और नारियल अर्पित करें। इसके बाद पूजा समाप्त होने के बाद श्री यंत्र को अपनी तिजोरी या उस स्थान पर रखें जहां आप धन चाहते हैं, जहां पर आप धन रखते हैं। इसके बाद दूसरा उपाय है भगवान शिव जी और माता पार्वती की पूजा करना। भगवान शिव जी और माता पार्वती की पूजा हरियाली तीज के दिन विशेष महत्व रखती है। इस दिन इनकी पूजा से घर में सुख, समृद्धि और शांति बनी रहती है। इसके लिए आपको सिंपली क्या करना है, भगवान शिव जी और माता पार्वती की मूर्ति लेनी है या कोई भी फोटो अगर आपके पास है तो वो लेना है। उसको आप सबसे पहले शुद्ध जल और गंगा जल से स्नान कराएं। फिर आपको दूध, दही, घी, शहद और चीनी इनको मिला करके एक पंचामृत बनाना है, उससे इनका अभिषेक करना है। भगवान शिव जी को बेलपत्र और धतूरा अर्पित करें। फिर इसके बाद आपको मंत्र जाप करना है, जो है ओम नमः शिवाय और ओम पार्वते नमः। इन दोनों मंत्रों का आप जाप करें। धूप, दीप, नैवेद्य अर्पित करें और उसके बाद पूजा के बाद गरीबों और ज़रूरतमंदों को भोजन और वस्त्र का दान करें। जितना आप कर सकते हैं उतना ही दान करें। इसके बाद तीसरा उपाय है बेलपत्र और चावल का दान करना। बेलपत्र और सफ़ेद चावल का दान हरियाली तीज में बहुत ज़्यादा शुभ माना जाता है। कहते हैं इसे भगवान शिव जी बहुत जल्दी प्रसन्न होते हैं और घर में धन, समृद्धि और सौभाग्य का आशीर्वाद वो देते हैं। अब इसके लिए आपको क्या करना है, किसी भी शिव मंदिर में जाना है, वहाँ भगवान शिव जी को बेलपत्र अर्पित करने हैं। साथ ही सफ़ेद चावल, दूध और दही का दान करें। ये दान आपके जीवन में धन और समृद्धि का आगमन करेगा।
इसके बाद चौथा उपाय है हरियाली का पूजन। हरियाली तीज का पर्व हरियाली से जुड़ा होता है। इस दिन पौधों का पूजन और रोपण अत्यंत शुभ माना जाता है। इससे पर्यावरण शुद्ध रहता है और घर में पॉजिटिव एनर्जी आती है। तो आपको क्या करना है, जैसे आपको मालूम है अलग अलग पौधों का अलग अलग उपयोग होता है और अलग अलग खासियत होती है। जैसे कि तुलसी का पौधा, तुलसी का पौधा घर में लगाने से सकारात्मक ऊर्जा आती है और धन वैभव की वृद्धि होती है। अगर आप शमी का पौधा लगाएंगे जो कि भगवान शिव जी को बहुत प्रिय है, इसे लगाने से घर में सुख शांति और समृद्धि बनी रहती है। फिर तीसरा पौधा जो आप लगा सकते हैं वो आंवले का पौधा। आंवले का पौधा स्वास्थ्य और समृद्धि का प्रतीक होता है। अब पूजन विधि कैसे करनी है, जिस भी पौधे को आप लगा रहे हैं उसको आप शुद्ध जल और गंगा जल से पहले स्नान कराएं। पौधे के पास आप दीपक जलाएं और धूप दिखाएं। पौधों को फूल, कुमकुम और चावल अर्पित करें। नियमित रूप से इन पौधों की सेवा करें और जल अर्पित करें। इसके बाद जो पांचवा उपाय है वो है स्वर्ण आभूषणों की पूजा। स्वर्ण आभूषणों की पूजा धन और वैभव का प्रतीक मानी जाती है। हरियाली तीज के दिन इनकी पूजा करने से आर्थिक स्थिति मजबूत होती है। इसलिए आपको क्या करना है, सबसे पहले जो आपके स्वर्ण आभूषण हैं उनको अच्छे से साफ कर लें और सबसे पहले उसको शुद्ध जल से स्नान करवाएं। एक स्वच्छ कपड़े पर इन्हें रखें और फिर कुमकुम, चावल और फूल अर्पित करें। फिर आपको मंत्र जाप करना है, ओम ह्रीं श्रीं लक्ष्मी भ्यो नमः। इस मंत्र का आपको 108 बार जाप करना है। पूजा करने के बाद आभूषणों को फिर से तिजोरी में रख दें। अब छठा उपाय जो आपको करना है वो है व्रत और उपवास। व्रत और उपवास हरियाली तीज का मुख्य हिस्सा है। इस दिन व्रत रखने से भगवान शिव जी और माता पार्वती का आशीर्वाद प्राप्त होता है और आर्थिक संकट दूर होते हैं। अब हरियाली तीज के दिन आपको सबसे पहले सूर्योदय से पहले उठना है, स्नान करना है, साफ कपड़े पहने हैं और आपको पूरा दिन व्रत रखना है। अगर आपके यहाँ फलाहार खाना अलाउड है तो आप खा सकते हैं, नहीं तो आप खाली पेट और बिना कुछ पिए ही रहना होता है इस व्रत में। पूरे दिन भगवान शिव जी और माता पार्वती का ध्यान करें और उनसे आशीर्वाद की कामना करें। शाम को विधि पूर्वक पूजा करें और फिर व्रत खोलें। इसके बाद सातवां उपाय है लक्ष्मी स्रोत का पाठ। लक्ष्मी स्रोत का पाठ करने से माँ लक्ष्मी जी प्रसन्न होती हैं और धन वैभव का आशीर्वाद देती हैं। इसके लिए आपको एक स्वच्छ स्थान पर बैठना है, लक्ष्मी जी की मूर्ति या फोटो के सामने दीपक जलाना है, ध्यानपूर्वक लक्ष्मी स्रोत का पाठ करना है। इसके नियमित पाठ करने से आपके जीवन में धन और समृद्धि का आगमन होगा। फिर आठवां उपाय है कुबेर देवता की पूजा करना। कुबेर देवता धन के देवता माने जाते हैं। उनकी पूजा से धन, वैभव और समृद्धि प्राप्त होती है। इसके लिए आपको कुबेर देवता की मूर्ति को शुद्ध जल और गंगा जल से स्नान कराना है। मूर्ति को एक साफ कपड़े पर रखना है, फूल, चावल और कुमकुम अर्पित करने हैं। इसके बाद आपको 108 बार उनके नाम का एक मंत्र पढ़ना है जो है ओम यक्षाय कुबेराय वैश्रवणाय धन धान्यधिपते धन धान्य स्मृति में देही दापे स्वाहा।
उसके बाद आपको पूजा के बाद जो मूर्ति है कुबेर देवता जी की, उनको अपनी तिजोरी या ऐसे स्थान में रखना है जहाँ पर आप धन रखते हैं। फिर नौवां उपाय है देवी लक्ष्मी जी की आराधना। देवी लक्ष्मी धन और वैभव की देवी मानी जाती हैं। उनकी आराधना से धन संपत्ति और सुख समृद्धि प्राप्त होती है। देवी लक्ष्मी जी की मूर्ति को शुद्ध जल और गंगा जल से स्नान कराएं, फूल चावल कुमकुम अर्पित करें और फिर उनके नाम का मंत्र 108 बार पढ़ें, जो कि हैं ओम श्रीं ह्रीं श्रीं कमले कमलालय प्रसीद प्रसीद श्रीं ह्रीं श्रीं ओम महालक्ष्मी नमः। इस मंत्र का 108 बार जाप करें। देवी लक्ष्मी जी को मिठाई और फल अर्पित करें। पूजा के बाद देवी लक्ष्मी जी को आरती करें और प्रसाद बांटें। दसवां उपाय है नारियल का उपाय। नारियल को समृद्धि और शुभता का प्रतीक माना जाता है। हरियाली तीज पर नारियल का उपाय करने से धन प्राप्ति होती है। इसके लिए आपको एक साफ सुथरा नारियल लेना है, उसे लाल कपड़े में बांधना है। उसके बाद आपको ओम श्रीं ह्रीं श्रीं महालक्ष्मी नमः मंत्र का जाप करते हुए नारियल को घर के मुख्य द्वार पर रखना है। पूजा करने के बाद इस नारियल के प्रसाद के रूप में बांटें। नारियल का एक हिस्सा किसी जरूरतमंद को अवश्य दान करें। इसके बाद ग्यारहवां उपाय है गोमती चक्र का उपयोग। गोमती चक्र एक शक्तिशाली तंत्र उपाय है जो धन और समृद्धि को आकर्षित करता है। ग्यारह गोमती चक्र लें और उन्हें शुद्ध जल से स्नान कराएं। उन्हें एक लाल कपड़े पर रखें और कुमकुम चावल और फूल अर्पित करें। ओम ह्रीं श्रीं क्लीं गोमती चक्राय नमः मंत्र का 108 बार जाप करें। पूजा के बाद इन्हें अपनी तिजोरी या धन स्थान में रख दें। फिर बारहवां उपाय है सूर्य भगवान की आराधना करना। सूर्य भगवान की आराधना से भी धन संपत्ति और समृद्धि प्राप्त होती है। इसके लिए हरियाली तीज वाले दिन आप सुबह जल्दी उठ जाएं, तांबे के लोटे में जल लें और उसमें थोड़ी सी रोली और चावल मिला करके सूर्य देवता को अर्घ दें। ओम सूर्याय नमः मंत्र का जाप करते हुए अर्घ दें। सूर्य देव की मूर्ति या फोटो के सामने दीपक जलाएं और धूप दिखाएं। तो ये बारह उपाय हमने आपको बताए हैं। इनमें से बारह में से कोई भी आप एक उपाय कर लेंगे तो आपके ज़िंदगी में धन संपत्ति वैभव ऐश्वर्य की कमी नहीं रहेगी। सबसे ज़रूरी होती है श्रद्धा भक्ति। आपके मन में श्रद्धा भाव होना चाहिए और जो भी आप करें पूरी मन से करें। हरियाली तीज का पर्व केवल धार्मिक और सांस्कृतिक महत्व नहीं रखता है, बल्कि इसके माध्यम से धन समृद्धि और खुशहाली की प्राप्ति के लिए विभिन्न उपाय किए जाते हैं। इन उपायों को सच्ची श्रद्धा और विश्वास के साथ अपनाने से निश्चित ही आर्थिक संकट दूर होते हैं और घर में सुख समृद्धि का वास होता है। हरियाली तीज के इन बारह उपायों को अपना करके आप अपने जीवन में आर्थिक समृद्धि और खुशहाली ला सकते हैं। वीडियो का एंड तक देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए, वीडियोज़ को लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, शेयर कीजिए, खूब सारा प्यार दीजिए। Thanks for watching.